जिव इंडिया के स्टार क्रिकेटर मुहम्मद शमी और उनकी पतनी हसीन जौहां के बीच विवादों का सिलसिला थमने का बिलकुल भी नाम नहीं ले रहा आपको बता दें कि हसीन जौहां ने साथ मार्च 2018 को मुहमद शमी पर अवैर्द संबंद दुशकर्म और मैच फिक्सिंग जसे कई संगीन आरूप लगाये थे जिसके बाद मुहमद शमी को शक की नजरों से देखा जनने लगा हाला कि मैच फिक्सिंग विवाद में BCCI ने उन्हें क्लीन चिट दे दी लेकिन बाकी मामलों में BCCI का कोई लेना देना नहीं था आपको बता दें कि IPL में भी दिल्ली डेडेविल्स की टीम ने उन्हें मौका दिया लेकिन शमी उमीद के मुताबिक प्रदशन नहीं करक पाए जिसके बाद उन्हें चार मैचेस ही खिलाए गए IPL में भी ऐसे में अब यो यो टेस्ट में फेलोने के बाद शमी टीम इंडिया से तो बाहर होई चुके हैं बताया जो रहा है कि शमी के इस हालत की बज़ए उनकी पत्री हसीन जहां है जिन्होंने शमी पर कई सारे गंभीर आरोप लगाए थे और ऐसे में शमी अब मानसिक तोर पर काफी जादा परिशान रहने लगे खबर यह भी आ रही है कि मुहमthan शमी काई दिनों से काफी जादा परिशानी महसूस की है ऐसे में वो अब अपना जाधातर समय अकेले बिताना चाहते हैं और वो दुनिया से दूर भाग रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स टेस्ट के रिपोर्ट